Good morning students, standard seven, subject Hindi. Last में हम लोगों ने चैप्टर नंबर टू कंप्लीट किया। चैप्टर नंबर टू में हमने क्या क्या सीखा था? चार स्टोरी थी। फर्स्ट थी नरेंद्र ना, दामो सॉरी स्वामी विवेकानंद की हमें दया मानवता, हमारे अंदर दया मानवता होनी चाहिए। उसके बाद सचिन तेंदुलकर की देखी, हजरत अली की देखी और उसमें आज सब लोगों ने अच्छा अच्छे गुण भी सीखे। तो इसी प्रकार से आज चैप्टर नंबर थ्री में चैप्टर का नाम है सच्चा हीरा। आज हम उस आज हम इसमें से भी कुछ नया सीखेंगे, को नया गुण सीखेंगे। आप सोचो कि आपको हर दिन एक एक बुक्स में से, ऐसी हिस्ट्री में से या लैंग्वेज की भाषा की जो बुक्स से होती है उसमें से कुछ ना कुछ हमें सीखने को मिलता है, मिलता है ना, अच्छा क्या बुरा क्या। तो इसी प्रकार से हम हमारी हिंदी में भी एक एक हमें काव्य या पाठ में से हमें कुछ ना कुछ सीखने को मिलता ही है और हमें हमारे जीवन में वो लेना ही चाहिए, अच्छे अच्छे गुण लेने ही चाहिए, तभी हम एक अच्छे इंसान बन सकते हैं। तो आज हम पढ़ने जा रहे हैं सच्चा हीरा। सच्चा हीरा यानी कि वो वो डायमंड नहीं, रियल डायमंड आता है वो नहीं, लेकिन यहाँ पे सच्चा हीरा किसे बताया गया है वो हम आज देखेंगे, ठीक है। तो प्रस्तुत कहानी में व्यक्ति के ज्ञान के साथ साथ उसके कर्म को भी महत्व दिया गया है। अच्छा ज्ञान अच्छी बात है, लेकिन वह आचरण में नहीं है तो निर्थक है। इस बात को रोचक तरीके से प्रस्तुत किया गया है। यानी कि यहाँ पे क्या कहा गया है कि हम एक होशियार हो वो तो एक बहुत अच्छी बात है, लेकिन होशियार के साथ साथ हमारे अंदर अच्छे अच्छे गुण, अच्छा आचरण वो भी होना चाहिए। अगर वो नहीं है तो हम हमारा ज्ञान है वो निरर्थक है। समझ में आया? तो आज हम यहाँ पे इसी प्रकार का देखेंगे कि सच्चा हीरा किसे बताया गया है। सूर्य अस्त हो रहा था, पक्षी चहचहाते हुए अपने अपने नीड की ओर जा रहे थे। नीड यानी कि हम जिसको नेस्ट बोलते हैं। गांव की कुछ स्त्रियां पानी लेने के लिए घड़े लेकर कुएं की ओर चल पड़ी। पहले के जमाने में आपको पता था कि घर पे नल नहीं था, तो सब क्या करते थे, ऐसे गांव के कोई एक जगह पे कुआं या कुछ भी तालाब नदी थे, वहां पे वो घड़े लेकर पानी लेने जा रहे थे, जाते थे। तो इसी प्रकार से यहाँ पे भी पानी लेने के लिए गांव की स्त्रियां कुएं की ओर चल पड़ी थी। पानी भरकर कुछ स्त्रियां तो अपने घरों घरों को लौट गई, परंतु उनमें से चार कुएं की पक्की जगह पर बैठकर आपस में इधर उधर की बातें करने लगी। आपको तो पता है एक स्त्री का स्वभाव क्या होता है कि वो एक बात करती है तो वो सौ बात निकालती है निकालती है ना? तो यहाँ पे भी कुछ ऐसी स्त्रियाँ होती थी कि जो चुगली करने के लिए वहाँ पे बैठ गई। आप लोग देख सकते हो यहाँ पे। और यहाँ पे शब्द आया जगत। जगत यानी कि कुएँ की चारों ओर बनी जो हम सीमेंट से या कुछ ऐसे मिट्टी से बनी होती है वो। तो ये है जगत। तो इस प्रकार से वो इधर उधर की बातें करने लगी। बातचीत करते करते बात बेटों पर जा पहुँची। उनमें से एक की उम्र सबसे बड़ी लग रही थी। वह कहने लगी, भगवान सबको मेरे बेटे जैसा बेटा दे। मेरा बेटा लाखों में एक है। उसका कंठ बहुत मधुर है, वह बहुत अच्छा गाता है। उसके गीत को सुनकर कोयल और मैना भी चुप हो जाती है। लोग बड़े चाव से उसका गीत सुनते हैं। पहली स्त्री थी, उसने क्या बोला कि मेरी जो, मेरा जो बेटा है वो बहुत अच्छा गाता है। उसका गाना सुन के कोयल और मैना भी चुप हो जाती है और वो जो गाता है तो सब लोग उसका गाना है वो एकदम चाव से सुनते हैं। अब उसकी बात सुनकर दूसरी स्त्री का मन हुआ कि वह भी अपने बेटे की प्रशंसा करे। अब आपको पता है, एक बोलेगी तो दूसरी तो बोलेगी, तो अब दूसरे को भी मन हुआ। उसने पहली स्त्री से कहा, मेरे बेटे की बराबरी कोई नहीं कर सकता। वह बहुत ही शक्तिशाली और बहादुर है। वह बड़े बड़े बहादुरों को भी पछाड़ देता है। वह आधुनिक युग का भीम है, यानी कि वो शक्तिशाली था। यह सुनकर, यह सब सुनकर तीसरी औरत भला कैसे चुप रहती? वह बोल उठी, मेरा बेटा साक्षात बृहस्पति का अवतार है। वह जो कुछ पढ़ता है एकदम याद कर लेता है। ऐसा लगता है मानो उसके कंठ में सरस्वती का निवास हो। यानी कि यहाँ पे बृहस्पति बृहस्पति है, वो कौन है? देवताओं के गुरु। देवता तो आपको पता है, तो देवता के गुरु कौन है? बृहस्पति। और जो दानव यानी कि राक्षस के गुरु कौन थे? आपको पता है कौन थे? आपको ये फाइंड करना है। तो देवता के गुरु बृहस्पति थे, आपको मुझे बताए, बताना है। जिसको भी आप लोग ये फाइंड कर लोगे कि दानव यानी राक्षस के गुरु कौन थे, आप मुझे मैसेज में बता सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पे वो कैसा था, पढ़ने में बहुत होशियार था बृहस्पति। आप सोच लो देवता इतने क्लेवर हो गए तो उसके गुरु कितने हो गए? बृहस्पति थे, वो देवता के गुरु थे, यानी कि वो एकदम जो भी पढ़ता है वो एकदम से याद कर लेता है और उसके कंठ में मानो सरस्वती का निवास हो।
तीनों औरतों की बातें सुनकर चौथी स्त्री चुपचाप बैठी रही। उसने अपने बेटे के बारे में कुछ न कहा। पहली ने उसे टोकते हुए कहा, क्यों बहन, तुम क्यों चुप हो? तुम भी तो अपने बेटे के बारे में कुछ बताओ। चौथी स्त्री ने बड़े ही सहज भाव से कहा, मैं अपने बेटे की क्या प्रशंसा करूं? वह न तो गंधर्व गंधर्व सा गायक है, न भीम सा बलवान और न ही बृहस्पति सा बुद्धिमान। उसने क्या बोला कि मेरा बेटा यानी ना तो वो अच्छा गाता है, ना तो वो बलवान है और ना ही वो इतना होशियार है। अब यहाँ पे उसका बेटा कैसा है वो हम नेक्स्ट पीरियड में देखेंगे, ठीक है। आज हमने क्या देखा कि चारों स्त्रियां है वो अपने अपने बेटे के बारे में कैसे बात करती है और उसमें से सच्चा हीरा कौन निकलता है वो हम नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे। तब तक आप लोग अभी जितना मैंने कराया उतना आप लोगों को रीड करना है और उसके साथ साथ वर्कबुक में जो वर्क दिए दे रही हूं मैं आपको वो कंप्लीट करना है, ओके। और मैंने जो आपको फाइंड करने के लिए बोला है उसका आंसर आप लोगों को मुझे मैसेज में भेजना है, ताकि मैं भी देखूं कि आप लोगों को नया नया जानने की जिज्ञासा कितनी है, ओके।